नमस्कार दोस्तों आज हम इस वीडियो में वन प्लस नाइन आर वर्सस ओपो रानो 6 का फुल डेप्थ कंपारिजन करने वाले हैं इसके अलावा इसी कीमत में आने वाले दुसरे स्मार्ट फोन की जानकारी भी आपको वीडियो के लास्ट में देंगे सबसे पहले बात करते हैं दोनों फोन के डाइमेंशन की दोनों फोन की लेंथ की बात करें तो वन प्लस नाइन आर में 6.34 इंच जबकी ओपो रानो 6 में 6.17 इंच की लेंथ मिलती है जोकी वन प्लस नाइन आर से कम है विद की बात करें तो वन प्लस नाइन आर में 2.92 इंच जबकी ओपो रानो 6 में 2.84 इंच की विद मिलती है जोकी वन प्लस नाइन आर से कम है बात करें थिकनेस की तो वन प्लस नाइन आर में 0.33 इंच जबकी ओपो रानो 6 में 0.3 इंच की थिकनेस मिलती है अब बात करते हैं वेट की तो, OnePlus 9R में 189 ग्राम्स, जबकि OPPO RANO 6 में 182 ग्राम्स का वेट देखने को मिलता है तो चलिए अब हम डिस्प्ले को कंपेर करते हैं डिस्प्ले टाइप की बात करें तो, OnePlus 9R में Fluid AMOLED जबकि OPPO RANO 6 में AMOLED की डिस्प्ले मिलती है अस्पेक्ट रेशियों दोनों फोन में सेम ही, 20 रेशियों 9 मिलता है डिस्प्ले साइज की बात करें तो, OnePlus 9R में 6.55 इंचेज जबकि OPPO RANO 6 में 6.43 इंचेज मिलती है डिस्प्ले रेजिलूशन दोनों फोन में सेम ही, 1080 by 2400 मिलता है Screen to Body Ratio, OnePlus 9R में 86.82 प्रतिशत जबकि OPPO RANO 6 में 88.29 प्रतिशत मिलता है बात करें PPI Density की तो, OnePlus 9R में 402 पिक्सेल प्रति इंच जबकि OPPO RANO 6 में 409 पिक्सेल प्रति इंच मिलती है अब देखते हैं डिस्प्ले के अन्य फीचर्स यानि विशेशताएं की जो की मोबाइल फोन का महत्वपून हिस्सा है अब बात करते हैं सब के पसंदीदा फीचर्स कैमरा की दोस्तों, सबसे पहले बात करें मैं कैमरा की तो, OnePlus 9R में 4 कैमरा देखने को मिलता है जिसमें की वाइड अंगल प्राइमरी कैमरा, अल्ट्रा वाइड अंगल कैमरा, मैक्रो कैमरा और आखिर में मोनो कैमरा देखने को मिलता है और, उप्लेस नाइन आण में 9 डिफरेंट टाइप के फीचर्स मिल जाते हैं और OPPO RANO 6 की बात करें तो उसमें 8 different type के features मिल जाते हैं. अब बात करें front camera यानि की selfie camera की तो 1 plus 9R में single camera देखने को मिलता है जिसमें की 6 different features मिलते हैं. और OPPO RANO 6 में भी single camera देखने को मिलता है जिसमें 5 different features मिलते हैं. अई अब बात करते हैं hardware के बारे में जिसमें हम CPU, GPU, RAM की information देखते हैं hardware में सबसे पहेले CPU जोकी speed के हिसाब से देखा जाए तो phone में सबसे important part है उसकी details देखते हैं chipset की बात करें तो, OnePlus 9R में Qualcomm Snapdragon 870 और OPPO Reno6 में MediaTek मिलता है बात करें RAM की तो, OnePlus 9R में 2 variant देखने को मिलता है, जिसमें 8GB 12GB की RAM मिलती है जिसमें 8GB RAM मिल जाती है बात करें internal memory जिसको हम storage भी कहते हैं वो, OnePlus 9R में 2 variant देखने को मिलता है जिसमें 128GB 256GB की storage मिलती है जबकि OPPO Reno6 में एक ही variant देखने को मिलता है जिसमें 128GB storage मिल जाती है expandable memory दोनों phone में नहीं है operating system दोनों phone में Android V11 देखने को मिलती है battery, OnePlus 9R में 4500mAh जबकि OPPO Reno6 में 4300mAh देखने को मिलती है अई अब main feature को देखते है colors की बात करें तो, OnePlus 9R में 2 colors जबकि OPPO Reno6 में 3 colors option मिलते है सब information देखने के बाद बात करें price की तो OnePlus 9R में 2 variant देखने को मिलते है जिसमें की 8GB RAM 128GB storage के साथ 49,999 रूपीज 12GB RAM 256GB storage के साथ 43,999 रूपीज में मिलता है और बात करें OPPO Reno6 की तो उसमें एक ही variant मिलता है जो की 8GB RAM 128GB storage के साथ 31,890 रूपीज में मिलता है दोस्तों अब बात करते हैं प्रांज और कॉन्स यानि की फायदे और नुकसान की तो OnePlus 9R में 8 फायदे और 2 नुकसान देखने को मिलता है जबकि बात करें OPPO Reno6 की तो उसमें 7 फायदे और एक नुकसान देखने को मिलता है फायनली बात करें है result की तो डिस्प्ले में दोनों फोन सेम ही है में कैमरा में OPPO Reno6 आगे है फ्रंट सेलफी कैमरा में दोनों फोन सेम ही है परफोर्मेंस में दोनों फोन सेम ही है दोस्तों अब हम सेम प्राइस में आने वाले दूसरे फोन को भी देख लेते हैं पहले कॉंपिटिटर फोन की बात करें तो उसमें OnePlus 8T है जो कि 38,999 रुपए में मिलता है दूसरा OnePlus 9 है जोकि 49,999 रुपए में मिलता है तीसरा Vivo X60 है जो कि 37,980 रुपए में मिलता है और लास्ट कॉंपिटिटर फोन की बात करें तो उसमें OnePlus 9 Pro है जो कि 64,999 रुपीज में मिलता है और ये सारे फोन की डिटेल्स आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी. दोस्तों अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है ये आपके किसी भी काम में आया है तो प्लीज लाइक करना मत भूलना.